Hello friends, welcome to cooking with Ketan. क्या Manchurian आपका भी फेवरेट चाइनीज़ डिश है? पर क्या आप ये जानते थे कि Manchurian एक ऑथेंटिक चाइनीज़ डिश नहीं है? तो चलिए आज बनाते हैं हम Manchurian, जानते हैं इसके इजाज़ की कहानी, जिसके लिए सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो इसके लिए हमें चाहिए एट क्लोव्स लहसुन के, वन टेबल स्पून टमाटो सॉस, दो chopped green chilli, one tablespoon dark soya sauce, one tablespoon Schezwan sauce, one fourth cup हरा प्याज, वन फोर्थ कप फ्रेंच बीन्स, बारह चम्मच कॉर्न स्टार्च, हाफ कप प्याज, half cup carrots, half one fourth cup chopped capsicum, पत्ता गोभी दो कप जो हमने नमक डालकर आधी घंटे छोड़ दिया था, उसके बाद उसके पानी को निचोड़ लिया है एक छन्नी में। इसके लिए हमें चाहिए रिफाइंड ऑयल, एमएसजी यानी कि चाइनीज़ सॉल्ट, और हमें चाहिए ब्लैक पेपर पाउडर और नमक। तो आइए बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक मिक्सिंग बोल में कैबेज को ग्रेट करके ले लिया है, जिसमें हमने नमक पहले से थोड़ा सा मिक्स कर दिया था और उसको निचोड़ लिया था ताकि एक्सेस वाटर हम हटा सकें। अब हम इसमें डालेंगे ग्रेटेड कैरेट। आप चाहें तो उसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, बट बहुत फाइन प्यूरी ना बना दें उसका। इसके बाद हम इसमें डालने जा रहे हैं चॉप किया हुआ ग्रीन अनियन और चॉप किया हुआ कैप्सिकम। तो सारी सब्जियों को मैंने थोड़ा सा बचा लिया है जो मैं ग्रेवी में डाल सकूं। अब इसके बाद हम इसमें डालने जा रहे हैं चॉप किया हुआ फ्रेंच बीन्स। मैंने तीन से चार फ्रेंच बीन्स लिए थे, इतने में आपका one fourth cup French beans बन जाएगा। इसके बाद अब हम इसमें डालने जा रहे हैं प्याज। प्याज यहाँ पर एक प्याज मीडियम साइज़ का सफिशेंट होगा। ये पूरी रेसिपी में आपके अठारह बॉल्स बन जाएंगे Manchurian के, जो कि चार से पाँच लोगों के लिए सफाइस करेगा। इसके बाद हम इसमें डाल दे रहे हैं ग्रीन चिली चॉप करके। मैंने दो ग्रीन चिली चॉप किए थे, जिसमें से एक मैंने Manchurian के बॉल्स में डाल दिए हैं और दूसरा मैं डालूँगा ग्रेवी में। इसके बाद हमने यहाँ पे इसे सीजनिंग कर लिया है सॉल्ट के साथ, और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा साथ ही साथ ब्लैक पेपर पाउडर। बहुत ज़्यादा नमक ना डालें क्योंकि पत्ता गोभी में पहले से आपने नमक डाल रखा है और ग्रेवी में सोया सॉस में भी काफ़ी नमक होता है। इसके बाद हम इसमें डालने जा रहे हैं टमाटो सॉस। मैंने डाला है हाफ टेबल स्पून। आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा इसे कर लें। अगर आपको थोड़ा और मिठास चाहिए तो फिर आप इसमें और टमाटो सॉस ऐड कर सकते हैं। सीज़न फ्रेश सब्जियां हमेशा अवेलेबल नहीं होती है, तो सॉस सब्जियों में थोड़ा सा मिठास ले आएगा। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इसके बाद इसे हम बाइंड करेंगे कॉर्नफ्लावर यूज़ करके। आप कॉर्नफ्लावर, जिसे कॉर्न स्टार्च या अरारोट के भी नाम से जाना जाता है, वो यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर थोड़ा उसमें मैदा भी मिक्स कर सकते हैं, या फिर आप ब्रेड क्रम्स भी यूज़ कर सकते हैं थोड़े बहुत। तो हमने स्टार्ट किया, इसमें चार से पाँच चम्मच कॉर्नफ्लावर के डाल के इसे मिक्स किया। ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा आपको कॉर्नफ्लावर नहीं डालना है, वरना आपके सब्जियों का टेस्ट मिस आउट हो जाएगा और आपके Manchurian के बॉल्स भी बहुत सख्त बनेंगे। तो सब्जियों का और कॉर्नफ्लावर का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। ध्यान दें, अगर इस मिक्सचर में वाटर का कंटेंट हाई हो जाएगा तो जब आप इसे ऑयल में फ्राई करोगे बॉल्स बनाकर तो वो बॉल्स बिखर जाएँगे। इसके अलावा आप सब्जियों को फ्रिज से तुरंत निकाल कर चॉप कर कर ये मिक्सचर ना बनाएँ, क्योंकि कंडेंसेशन के प्रोसेस के कारण इसमें वाटर का कंटेंट बहुत हाई हो जाएगा। तो ओवरऑल मुझे सात से आठ स्पून कॉर्न स्टार्च का यूज़ करना पड़ा था। अब देखिए, ऐसे आप जब इसे बॉल बनाएँ, इसमें से पानी गिरना नहीं चाहिए। अब इसके बाद बॉल बनाकर हम मीडियम हॉट ऑयल में इसको तल लेंगे। तो जब तक ये Manchurian के बॉल्स बन रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ। Manchurian actually authentic Chinese dish नहीं है, ये Indo Chinese fusion dish है, जिसे 1971 में इन्वेंट किया गया था एक इंडियन रेस्टोरेंट में, Kolkata के टैंगला एरिया में, जिसे China टाउन के नाम से भी जाना जाता है। Nelson Wang, जिनकी फैमिली China से India माइग्रेट हुई थी, उन्होंने इंडियन पैलेट को समझा और अपनी चाइनीज़ कल्चर को इसके साथ इन्फ्यूज़ किया और Manchurian का इनोवेशन हुआ। तो देखिए, बातों बातों में Manchurian हमारे रेड हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं किसी एक प्लेट पर या पेपर टॉवल पर। देखिए कितने अच्छे बने हैं ये Manchurian. ये अंदर से बिल्कुल ही सॉफ्ट और जूसी है और बाहर से क्रिस्प है। आप इसे यूँ ही केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर थिक ग्रेवी बनाकर एज अ स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं। तो हमने इसी तरह सारे Manchurian के बॉल्स बना लिए। हमारे कुछ 18 बॉल्स बने हैं। ऑलराइट, अब हम बना लेते हैं इसकी ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक वॉक, यानी कि स्टील का बर्तन। अगर वो नहीं है तो आप मेरे तरह नॉन स्टिक कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। नॉन स्टिक कढ़ाई में हमने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया। आप sunflower oil, rice bran oil या ऑलिव ऑयल जैसा कोई भी न्यूट्रल ऑयल यूज़ कर ले जिसका खुद का कोई प्रोमिनेंट टेस्ट नहीं होता हो।
इसमें हमने डाल लिया था आठ से नौ कलियाँ लहसुन की फाइनली चॉप करके और जब वो थोड़ा फ्राई हो जाए तो हमने उसमें ऐड किया है हरी मिर्च। मैंने एक हरी मिर्च यूज़ की है। आप अपने स्वाद अनुसार तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं एक फाइनली चॉप किया हुआ प्याज। इन्हें आप हाई फ्लेम पर ही पकाएँ। प्याज आपके एक से डेढ़ मिनट में लाल होना शुरू हो जाएँगे। तो जब हमारे प्याज थोड़े फ्राई हो जाएँ तो हम इनमें डाल देंगे वो बची हुई सब्ज़ियाँ जो हमने थोड़ी सी साइड करके रख ली थी जब हम Manchurian बॉल्स का मिक्सचर बना रहे थे। तो इन्हें बहुत ज़्यादा अब हमें फ्राई नहीं करना है, ये वरना अपना क्रंच लूज़ कर देंगे। चाइनीज़ ग्रेवी में या सॉस में सब्जियों का एक क्रंच होता है। अब इसके बाद हम एक सॉस बना ले रहे हैं, जिसके लिए हमने कॉर्नफ्लावर की सबसे पहले स्लरी बना ली है। दो से तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर में आप पानी डाल लें और उसको एक रनी स्लरी बना लें। अब इसमें हम अपने सारे सॉसेस ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं tomato sauce, half a tablespoon. Again आप अपने स्वाद अनुसार मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। टमेटो सॉस से इसमें मिठास आएगी। आपको अगर सॉस नहीं डालना है तो आप चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल दे रहे हैं सोया सॉस। मैंने डार्क सोया सॉस यूज़ किया है तो वन टेबल स्पून सफिशेंट है। अगर आपके पास लाइट सोया सॉस है तो दो टेबल स्पून यूज़ कर लें। इसके बाद हमने इसमें डाला है सेजवान चटनी। ये ऑप्शनल है। अगर सेजवान चटनी आपके पास नहीं है तो आप अपने ग्रेवी में लहसुन और ज़्यादा ऐड कर दें। दस के जगह पंद्रह लहसुन के कलियाँ यूज़ कर लें। तो इन सभी सॉसेस को मिलाकर हमने अब कढ़ाई में ऐड कर लिया है और तुरंत इसे हम चलाते जाएँगे और पानी डालते जाएँगे, वरना आपके ग्रेवी में लम्प्स आ जाएँगे। अब इसे कंटिन्यूअसली मिक्स करते जाना है और लम्प्स बनने से अवॉइड करना है। अभी आपको तो इसका रंग फीका लग रहा होगा, बट थोड़े देर में खुद से इसमें कलर आ जाएगा। तो देखिए बॉईल होते होते इसमें कलर आ गया है। अगर आपको यहाँ मैंने around two cups of water use किया है, आपकी ग्रेवी को फिर थोड़ा और थिक होने दें। उसके बाद Manchurian के जब आप बॉल्स डालेंगे तो वो भी ग्रेवी को एब्जॉर्ब करेगा और ये ग्रेवी और थिक होती जाएगी। अब हमने इसमें ऐड कर लिया है नमक। नमक हमने वन टीस्पून करीब ऐड किया है। आप अपने स्वाद अनुसार उसे कम या ज़्यादा कर लें।
ऑल राइट, अब हमारे ग्रेवी में बॉईल आने लगा है तो अब हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं एमएसजी यानी कि फ्लेवरिंग सॉल्ट, जिसे चाइनीज़ सॉल्ट के नाम से भी जाना जाता है और बहुत कॉमनली उसे मिस रेफ़र किया जाता है अजीनोमोटो के नाम से। जी हाँ, अजीनोमोटो कोई प्रोडक्ट नहीं है, ये एमएसजी का दूसरा नाम नहीं है। अजीनोमोटो एक जापानीज़ कंपनी है जो कि एमएसजी प्रोड्यूस करती थी, एमएसजी उसका एक प्रोडक्ट है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हमारे Manchurian के बॉल्स और इसे कुछ एक से दो मिनट और पका लेते हैं ताकि ग्रेवी जो है वो Manchurian बॉल्स के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए और ये Manchurian बॉल्स भी अपने साइज़ में थोड़ी सी बढ़ जाए। इसको निकाल लेते हैं अब एक सर्विंग डिश पर और इसे गार्निश कर लेते हैं थोड़े चॉप किए हुए स्प्रिंग अनियंस के साथ। इसे सर्व करें गर्मा गर्म फ्राइड राइस, नूडल्स या बाओ के साथ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो do like, comment, share and subscribe to our YouTube channel and please do ring the bell icon if you haven't already. Eat tasty and stay happy. Thank you. Bye bye.